आइए यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारे एंटाइटलमेंट हैं उनमें से टेम्परेरी ड्यूटी के लिए हमें क्या-क्या मिलता है। इसमें आपको R T Y O J, R T Y R J और आर डेली के बारे में बताया जाएगा। टेम्परेरी ड्यूटी Casualities, आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी टेम्परेरी ड्यूटी इंटाइटल्ड है आपको। R T Y O J temporary duty onward journey से रिलेटेड है। R T Y R J temporary duty returning journey, daily allowance R daily के रूप में, एक्चुअल बस फेयर ए बी एफ और road mileage allowance on tour यानी कि R M A. R T Y O J, R T Y R J और डेली, इनके बारे में जानते हैं। बिफोर इंप्लीमेंटेशन ऑफ सेवन सीपीसी जो डेली allowances दिए जाते थे टेम्परेरी ड्यूटी पर, उनका जो पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होता था वो T Y O J, T Y R J और डेली डिस्क्रिप्शन के साथ होता था। लेकिन आफ्टर सेवन सीपीसी जो पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होते हैं T Y O J, T Y R J और डेली के लिए, उनका जो डिस्क्रिप्शन होता है वो R T Y O J, R T Y R J और आर डेली के साथ होता है, यानी कि आपको रिवाइज रेट दिया जा रहा है और इस रिवाइज रेट में आपको कॉस्ट ऑफ एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्ट और फूड इंक्लूड रहता है। इसके लिए आपको जो पार्ट टू ऑर्डर दिया जा रहा है वो एक्चुअल एकोमोडेशन जो आप रहते हैं, जहां पर भी आपको एकोमोडेशन आपने लिया है टेम्परेरी ड्यूटी के दौरान, उसके जो बिल आप प्रोड्यूस करते हैं उसका कितना अमाउंट है, आपका ट्रांसपोर्ट कितना आपको देना है, दिया जा रहा है, और फूड जो भी आप फूड लेते हैं उसके लिए जो प्रिस्क्राइब आपको दिया गया है गवर्नमेंट नॉर्म्स के हिसाब से, आपके पे लेवल के हिसाब से, उतना आप क्लेम कर सकते हैं। और ये आपको मिलेंगे आपके टेम्परेरी ड्यूटी के दौरान, इसलिए आपका जो पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होगा ऑनवर्ड ड्यूटी का और रिटर्न जर्नी ड्यूटी का, वो दोनों अलग-अलग होना चाहिए। आइए देखते हैं कि टी वाई ओ जे और टी वाई आर जे के रेट्स क्या दिए जाएंगे। यहाँ पे देखिए सेवन सी पी सी और सिक्स सी पी सी दोनों का ही आपको दिखाया जा रहा है कि ग्रेड Pay सिक्स सी पी सी में क्या था और उसका करस्पॉन्डिंग पे लेवल अभी सेवन सी पी सी के हिसाब से क्या है और रेट आपको क्या दिए जाएंगे। पे लेवल थ्री, फोर और फाइव इसके लिए टी वाई ओ जे और टी वाई आर जे का जो रेट है वो है फाइव हंड्रेड रुपीज़। इसी तरह सिक्स, सेवन और एट पे लेवल पर एट हंड्रेड रुपीज़ और पे लेवल नाइन और टेन पर नाइन हंड्रेड रुपीज़ का आपको ऑनवर्ड और रिटर्न जर्नी के दौरान अमाउंट दिया जाता है।
देखिए डेली के जो रेट है वो इस तरह से रहेंगे। पे लेवल थ्री, फोर और फाइव, इसके लिए जो रेट है वो है four fifty rupees for cost of accommodation, cost of food के लिए five hundred rupees and cost of transport जो दिया जाएगा वो वन वन थ्री रुपीज़ दिया जाएगा। इसी तरह पे लेवल सिक्स, सेवन और एट, यहाँ पर cost of accommodation seven fifty rupees, cost of food eight hundred rupees और cost of transport two twenty five rupees दिया जाता है। और लेवल नाइन और टेन उसके लिए two thousand two hundred two fifty rupees cost of accommodation, cost of food nine hundred rupees and cost of transport जो है वो थ्री थर्टी एट रुपीज़ दिया जाएगा। एक्चुअल बस फेयर यानी कि ABF, actual bus fare is admissible for journey between station not connected by rail, यानी कि जो स्टेशन रेल से कनेक्टेड नहीं है वहीं पर आपको एक्चुअल बस फेयर मिलेगा। एक्चुअल बस फेयर जो मिलता है वो आपको सिर्फ एनुअल लीव में मिलता है। Leave is admissible only on annual leave, मतलब किसी और लीव पर आपको एबीएफ नहीं मिलेगा एक्सेप्ट एनुअल लीव। इसमें भी एक कंडीशन है कि अगर if the individual take annual leave in two और थ्री इंस्टॉलमेंट, यानी कि आप पूरे साल में दो या तीन बार अपना एनुअल लीव लेते हैं, पार्ट ऑफ एनुअल लीव या बैलेंस ऑफ एनुअल लीव लेते हैं, उसमें जो आपको एबीएफ मिलेगा वो पहले जो फर्स्ट आपने एनुअल लीव ली है उसके लिए ही मिलेगा, या फिर आप जब टेम्परेरी ड्यूटी पे गए हैं पहली उसके लिए ही आपको एबीएफ दिया जाएगा। ABF is not admissible for CL, यानी कि कैजुअल लीव पर आपको एबीएफ नहीं दिया जाएगा। ABF should be claimed only for onward and return journey, यानी कि आने और जाने इन दोनों जर्नी के लिए आपको एबीएफ दिया जाएगा। जर्नी अगर आप टैक्सी से कर रहे हैं, ऑटो से कर रहे हैं, रिक्शा से कर रहे हैं या किसी और साधन से कर रहे हैं अदर देन बस, तो बस को छोड़ के अगर आपने कोई भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट लिया है वहां पर आपको एबीएफ नहीं मिलेगा, आपको आरएमए क्लेम करना पड़ेगा। अगर आप बस से जर्नी करते हैं तो ही आपको एबीएफ दिया जाएगा। और एक चीज और भी इंपॉर्टेंट है कि जिस चीज के लिए, जिस लोकेशन के लिए, जिस जगह जाने के लिए अगर आपने आरएमए का क्लेम कर लिया है, वो उस जगह के लिए, उस लोकेशन के लिए आपको एबीएफ नहीं दिया जाएगा। ABF will not be admissible for the location जहां पर आपने आरएमए क्लेम कर लिया है। तो इस कंडीशन में मिलेगा और ये आपको एक्चुअल रिसिप्ट आपको देनी पड़ेगी बस फेयर की, उसके, उसके ऊपर ही, उसके आधार पर ही आपको एक्चुअल बस फेयर यानी कि एबीएफ दिया जाएगा। रोड माइलेज अलाउंस यानी कि आरएमए, आइए इसमें देखते हैं कि आरएमए की क्या-क्या कंडीशंस हैं।
Road mileage allowance incurred by the individual in connection with move on temporary duty, यानी कि जब आप टेम्परेरी ड्यूटी पे होते हैं तो आप रोड माइलेज अलाउंस ले सकते हैं। इसी तरह अगर आप टेम्परेरी ड्यूटी पर हैं या फिर आप एनुअल लीव पर हैं, लेकिन आपकी यात्रा जो है वो बस से हुई है, आपकी उस पूरी यात्रा के जहां जहां पे आप बस से यात्रा करते हैं उसके लिए आपको एबीएफ डिस्क्रिप्शन यूज करना पड़ेगा, यानी कि आप उसके लिए एक्चुअल बस फेयर लेंगे, उसके लिए आपको आरएमए नहीं दिया जाएगा। इसी तरह अगर आपकी कोई जर्नी टैक्सी, ऑटो, रिक्शा या किसी और साधन से होती है अदर देन बस, तो बस को छोड़ के अगर आप टैक्सी, ऑटो, रिक्शा या कोई और साधन लेते हैं तो आपको उसके लिए आरएमए ही क्लेम करना है, वहां पर आपको एबीएफ नहीं मिलेगा। आरएमए की एक और कंडीशन है कि आप वहां पे गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं अवेल कर सकते, मतलब गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट आपको नहीं मिला है, इसके लिए ही आप आरएमए क्लेम कर रहे हैं। So no government transport availed for the journey for which RMA is claimed, ये आपको सर्टिफाई करना है। इसी तरह एक और कंडीशन है जहां पर आपको एनुअल लीव के दौरान आपको आरएमए मिल जाता है। ज्यादातर आपको एनुअल लीव पर एबीएफ ही लेना है, लेकिन आरएमए कब मिलता है उसकी एक कंडीशन है कि जब सोल्जर्स या एनसी नॉन कॉम्पिटेंट अपने जो रहते हैं इनरोल्ड या बॉयज, अगर वो गवर्नमेंट एक्सपेंस पे लीव पर होते हैं या लीव से लौटते हैं तो वो आरएमए क्लेम कर सकते हैं। इसी तरह उनकी कोई एनुअल लीव अगर है और उसमें उनको वापस बुला लिया गया है before completion of the first, first half of the leave, यानी कि उनकी छुट्टी खत्म होने से पहले अगर उनको रिकॉल कर लिया गया है तो उन्हें आरएमए मिलता है। लेकिन इसका नोटिफिकेशन उनके पार्ट टू ऑर्डर में क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि उन्हें रिकॉल किया गया है। आरएमए के लिए जो रेट प्रिस्क्राइब किए गए हैं वो इस तरह से हैं। मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट अगर ऑटो है तो ट्वेल्व रुपीज़ पर किलोमीटर के हिसाब से आपको अमाउंट मिलता है। इसी तरह साइकिल 1.80, फुट 1.80, यानी कि एक रुपये अस्सी पैसे के हिसाब से साइकिल और फुट के लिए ये रेट है। और टैक्सी अगर लेते हैं तो उसके लिए ट्वेंटी फोर रुपीज़ पर किलोमीटर मिलता है। तो ये आरएमए के रेट है।